इस वीडियो इस स्पॉंसर्ड बाइ फोन मेंटर ये एक ऐसी वेब साइट है जिसके दुआरा आप अपने बच्चों और आप अपने नियर और डियर के फोन पर पूरी नज़र रख सकते हो उनकी कॉल डीटेल्स, मैसेजिस, लोकेशन, लोकेशन हिस्टरी, उनके मैसेज, उ सारी चीजों पर आप नज़र रख सकते हो पर ध्यान रखेगा दोस्तों आपको इस एप को एक पॉजिटिव वे में यूज़ करना है ताकि आपका और आपके जिस पर नज़र रख रहे हो दोनों का फाइदा हो सके नमस्कार दोस्तों मैं हूँ साहीब यूटीब चैनल ट टेस्ट करके दिखाएए क्योंकि इसमें 5000 मिलियंपेर की फास्ट बैटरी आती है तो इस वीडियो में मैं वही करने जा रहा हूँ यह चार्जर हम यूज़ करेंगे दोस्तों यह है आपकी का क्विक चार्जर 3.0 डियोल पॉर्ट के साथ तो यह एक बहुत यह बहतरी चार जोगा और साथ में जो मैं केबल यूज़ कर रहा हूँ वो भी फास्ट चार्जिंग कंपैटिबल केबल है उससे पहले आपको यहां का अम्बियंट टेंपरेचर दिखा देता हूँ दोस्तों इस टेस्ट को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दिखा देना चाता हूँ कि जो मेरे डेस्क पर टेंपरेचर है एम्बियंट वो है 33 डिग्री सेल्सियस और जो स्मार्टफोन का टेंपरेचर है वो है राउंड 35-36 डिग्री के अराउंड है तो आप खुद ही देख सकते हैं कि अभी इस डिवाइस की जो बैटरी लेवल है वो सिरफ एक परसेंट है त कितना हीट होता है क्योंकि नौर्मली दोस्तो ऐसा होता है कि जब हम फास्ट चारजरी यूज़ करते हैं तो स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा हीट हो जाते है तो हम वो भी इसमें टेस्ट करेंगी आप देख सकते हैं कि चार्जिंग भी स्टार्ट हो गई है और उसके बा पांच मिनट से यह डिवाइस चार्ज हो रहा है और अगर मैं पांच मिनट के बाद आपको बैटरी लेवल दिखा हूँ तो 7% है यह वही बैटरी लेवल है जो इसके स्टॉक चार्जर के साथ हुआ था तो अभी तो हमने कोई मेजर इंप्रूमेंट नहीं देखी है पर कितना होगा कि क्या 15 मिनिट के बाद यह इसमें कोई इंप्रूमेंट आते हैं और यह डिवाइस कितना हीट होता है तो मिलते हैं 15 मिनिट के बाद तो दोस्तों जैसे कि आप अभी देख सकते हैं कि 15 मिनिट से हमारा चिंटू चार्ज हो रहा है और अगर आपको मैं 15 मिनिट के बाद इसका बैटरी लेवल दिखाऊं तो यहां पर डेफिनेटली इंप्रूमेंट है 15 मिनिट के बाद यह 17 परसेंट चार्ज हुआ अब फास्ट चार्जर से उसके बाद इसका मैं टैंप्रेचर आपको दिखा देता हूं तो इसका जो टैंप्रेचर है पैक पे अभी के लिए 37.4 इसका मैक्सिमम टैंप्रेचर था तो अभी के लिए दोस्तों इस डिवाइस में नॉर्मल वामनेस है ज्यादा डिवाइस यह ओवर हीट नहीं हो रहा है तो अभी हम 15 मिनिट और एड़ करेंगे और मिलेंगे आदे गंटे के बाद और देखेंगे कितनी इंप्रूब्मेंट्स है इस डिवाइस में तो दोस्तों जैसा कि आप अभी देख सकते हैं कि ओल्मोस्ट तीस मिनिट से यह डिवाइस चार्ज ह हो रहा है और अगर आपको मैं 30 मिनिट के बाद बैटरी लेवल दिखा हूँ तो वो है 31 परसेंट अभी यह 32 परसेंट हो गया तो डेफिनिटली थोड़ा सी इंप्रूमेंट है बैक मुझे थोड़ी वाम लग रही या भी इसकी तो बैक पर यहाँ पर वामनेस थी अराउं गंटा ऑर एड़ करूंगा झि क्या इसमें कोई significant improvement हमें देखने को मिलती अभी तक improvement है पर वह बहुत कम है तो देखेंगे कि आदा गंटा एड़ गंटा है कि इतनी improvement होती और कितना यह device हीट होता है तो दोस्तो जैसा कि कि आप अब भी यहाँ पर देख सकते हैं एक गंटे से Zenfone Max Pro M1 चार्ज हो रहा है बड़ाई बड़ अजीब नाम है एक घंटे में ये 53% चार्ज हो चुका है तो फिर से slightly improvement है बहुत कम improvement है stock charger से compare करते हुए और back पर जो temperature है almost 39 है और जो screen पर temperature है वो भी almost 39 है तो major improvements अभी तक नहीं हुए है एक fast charger के साथ तो दोस्तो अभी मैं क्या करूँगा पूरा एक घंटा एड़ करूँगा और देखूँगा क्या 2 गंटे के बाद हमें improvements इस charger के साथ देखने को मिलते हैं तो अभी मिलते हैं 2 गंटे के बाद तो दोस्तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस डिवाइस को चार्ज होते हुए ओल्मोस्ट दो गंटे हो गए है और अगर मैं दो गंटे के बाद इसका आपको बैटरी लेवल दिखाऊं तो यहां से क्लियर है कि यह दो गंटे में 84% चार्ज हो गया अब इसकी जो इंप्रूब्मेंट है वो बिल्कुली क्लियर है तकरीबन 2 गंटे में 8-9% की इंप्रूब्मेंट है बहुत ज़दे इंप्रूब्मेंट नहीं है पर डेफिनेट इंप्रूब्मेंट है तो अगर आप एक फास्ट चार्जर अफोर्ड कर सकते हो तो मेरे अकॉर्णिंग वो ठीक रहेगा अभी 80% के बाद जो इसका टेंप्रेचर है वो भी राउंड 34 डिग्री सेल्सियस हो चुका है बैक पर टेंप्रेचर है 35 डिग्री सेल्सियस दोस्तों अब मैंना क्या करूँगा यहां पर वीडियो के उपर अपडेट कर दूँगा कि यह 100% डिवाईस कितने टाइम में हो गया था क्योंकि अभी काफी रात हो गया और वीडियो बनाना थोड़ा डिफिकल्ट है घर में और आपको मैं यह भी बता देना चाहता हूँ अगर आपके घर में एक फास चार्जर है तो आप उसे यूज कर सकते हो पर जो चार्जर बोक्स के साथ आता है उसकी भी स्पीड काफी अच्छी है मैं तो यह बोलूँगा सिरफ 5-10% इंप्रूम्मेंट है जो इंप्रूम्मेंट है वो आपके अम्बियंट कंडिशन पर भी डिपेंड करेंगी पर यहां पर हम यह इनफरेंस ले सकते हैं कि अगर आपके पास जैनफोन मैक्स प्रो है वो बेसिकली फास चार्जिंग को स्पोर्ट नहीं करता है पर अगर आपके पास फास चार्जर है तो उसे आप यूज कर सकते हैं अगर आपका जो मैन चार्जर है वो खो जाए तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर देना शेर कर देना और कॉमेंट करके बताना कैसा लगा ऐसी वीडियोस बनाने के लिए काफी effort लगता है आपकी request पर मैंने बनाई है तो एक comment तो बनता है दोस्तो कोई feedback है comment section में mention कर दो इस वीडियो में कभल इतने ही था देखते रहने के लिए धरनेवाद अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में